नमस्कार साथियों, न्यू लेक्चर में आपका स्वागत है। कुछ लोगों ने क्वेश्चन भेजा था, उसी का यह क्वेश्चन पेपर है। 2 अगस्त को शिप ऑपरेशन का exam हुआ था और आरके नाम के कोई व्यूअर हैं, उन्होंने मुझे भेजा था और उन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि क्वेश्चन 2 का सॉल्यूशन बता दीजिए। अब देखिए क्वेश्चन 2 कहता है, a vessel with displacement of 10,000 ton, length 100 metre, draft forward 6 metre दिया है, आफ्ट जो है 7 मीटर दे रखा है, K M is equal to 10 metre, K G is equal to 7.8 metre, TPC is equal to 25, vessel is still to load more by 0.2 metre. जहाज अभी 0.2 मीटर ड्राफ्ट को और वह डुबा सकता है। एमसीटीसी दिया हुआ है 150 ton metre, AHF is at 2 metre aft of midship, free surface moment दे रखा है 370 ton metre. Find cargo to load. Cargo to load question पूछा है। अब देखिए मैं आपको बता दूं, बहुत सारे जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन होते हैं उसमें कुछ डाटा ऐसे भी होते हैं जिसका इस्तेमाल क्वेश्चन में नहीं किया जाता है। तो आपको क्वेश्चन में डाटा के हिसाब से नहीं चलना है कि ये डाटा क्यों दिया हुआ था और इसका इस्तेमाल क्यों नहीं हुआ, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन में ऐसे डाटा होंगे कि उस डाटा का इस्तेमाल क्वेश्चन को सॉल्व करने में जरूरत ही ना पड़ेगा। तो पहला पॉइंट तो यह है। दूसरा पॉइंट यह है कि यह क्वेश्चन 25 मार्क्स का है और 25 मार्क का क्वेश्चन में सिर्फ Cargo to laod नहीं पूछ सकता है, क्योंकि यहां पर टीपीसी दे रखा है और कितना ड्राफ्ट और डुबाया जा सकता है यह भी दे रखा है। तो यह तो एक लाइन का आंसर हो गया, तो यह भी नहीं दे सकता है। तो यहां पर क्वेश्चन में कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक है, या तो exam के दौरान क्वेश्चन में कुछ अमेंडमेंट किया गया हो, तो जो बंदे exam दिए थे उनसे पूछना पड़ेगा कि इस क्वेश्चन में क्या अमेंडमेंट किया गया था। हमें लगता है सिर्फ क्वांटिटी टू लोड नहीं पूछा होगा, इसके आगे कुछ और भी पूछा होगा। उसने पूछा होगा find the cargo to load and location where this cargo to be loaded so that final trim of the vessel will be 0.5 metre by stern. इसी प्रकार कुछ ना कुछ जरूर इसमें ऐड होगा। या पूछ देगा location where this cargo to be loaded so that final trim will be 0 metre, अर्थात vessel finally should be even keel. या ये भी पूछ देगा location where this cargo to be loaded so that final forward draft is equal to 8 metre, 6 metre, 5.5 metre या अप ड्राफ्ट। कुछ इस क्वेश्चन में जरूर है जो मिसिंग है। हम मान लेते हैं क्वेश्चन ने पूछा find the cargo to load and location where this cargo to be loaded so that final trim of the vessel will be 0.5 metre by stern. अब यहां पर आगे कुछ भी दे सकता है, 0.5 मीटर के जगह 0.8 मीटर बाई स्टर्न या 0.5 मीटर बाई हेड या finally vessel will be even keel. सबका बनाने का तरीका एक ही होगा। या जिन्होंने exam दिया है वो हमें पूरा क्वेश्चन भेज दें तो मैं पूरा के पूरा सॉल्यूशन करके आपके लिए अपलोड कर दूंगा। अब आइए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। क्वेश्चन में जो भी डाटा दिया है वो सभी को आप आंसर शीट में जरूर लिख दीजिएगा। तो यहां पर लिख दीजिएगा given displacement is equal to 10,000 ton. Similarly जो भी डाटा है वो सबको लिख दीजिए। मैं यहां टाइम बचाने के चलते नहीं लिख रहा हूं।
लेकिन आपका वहां exam है, आप जरूर लिखिए। क्वेश्चन पहला पार्ट कह रहा है find the cargo to load. अब क्वांटिटी टू लोड, अब ये तो एक लाइन का आंसर है, क्योंकि क्वेश्चन में टीपीसी भी दे रखा है और जहाज कितना और सिंक कर सकते हैं उसकी हाइट भी दे रखा है। तो क्वांटिटी टू लोड कितना हो जाएगा, सिंकेबल हाइट, मैं बहुत बार बता चुका हूं आप लोगों को, इंटू टीपीसी। यहां सिंकेबल हाइट कितना है, 0.2 मीटर, अर्थात 20 सेंटीमीटर इंटू टीपीसी दे रखा है 25। इसको आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा 500 टन। तो ये आपका आंसर हो गया। लेकिन 25 नंबर का क्वेश्चन इतना छोटा नहीं हो सकता है, अर्थात इसमें कुछ ना कुछ जरूर प्रिंटिंग मिस्टेक है और exam के दौरान अमेंडमेंट हुआ होगा। second mate exam में बहुत बार जो है exam होते होते क्वेश्चन चेंज किया जाता है या उस क्वेश्चन में कुछ पार्ट ऐड कर दिया जाता है। बहुत बार तो exam खत्म होने के आधा घंटा बाकी रहेगा और उसमें आपको मैसेज आ जाएगा कि ये क्वेश्चन नंबर चेंज हो गया है या इसमें कुछ करेक्शन कर देना है, इसके जगह आपको ये पढ़ना है। तो जो बंदा exam दिए हैं 2 अगस्त को, उन्हें एग्जैक्ट मालूम होगा इस क्वेश्चन में क्या चेंजिंग हुआ है, और यदि ऐसा नहीं हुआ है तो इस क्वेश्चन का सिर्फ आंसर यही रहेगा और जितना भी डाटा दिया है ये सब इस क्वेश्चन के लिए यूजलेस है। सिर्फ आपको टीपीसी और सिंकेबल हाइट यही आपका यूज आएगा। अब हम मान लेते हैं क्वेश्चन में दिया है location where this cargo to be loaded so that final trim of the vessel will be 0.5 metre by stern. हम ये अपने से क्वेश्चन इसमें ऐड कर दिए हैं। इसके जगह बहुत चीज और ऐड किया जा सकता था, बनाने का तरीका लगभग यही होगा। अब आइए पार्ट बी का सोल्यूशन देखते हैं जो हमने अभी ऐड किया है। अब पार्ट बी कहता है जहाज का लोकेशन बताइए, आप कहां इस 500 टन को लोड कीजिएगा ताकि फाइनल में जहाज का ट्रिम जो है 0.5 मीटर बाई स्टर्न होना चाहिए। तो लोकेशन जो है यह आपका क्वेश्चन है जो मैं क्वेश्चन अपने मन से ऐड कर दिया हूं। क्वेश्चन में दे क्या रखा था कि एक जहाज है जो 100 मीटर लंबा है, मान लेते हैं एक जहाज था, इसका लंबाई 100 मीटर है। यह है आपका फॉरवर्ड, यह है आपका आफ्ट। फॉरवर्ड में ड्राफ्ट दिया है 6.0 मीटर, आफ्ट में ड्राफ्ट दे रखा है 7.0 मीटर, केएम दे रखा है 10 मीटर, केजी दे रखा है 7.8 मीटर। यहाँ केएम और केजी का कोई यूज नहीं होगा क्योंकि यहाँ हमें ना जीएम की जरूरत है और ना जहाज की केजी निकालने की जरूरत है। और ऐसा बहुत सारा क्वेश्चन आपको पूछ सकता है जिसमें कुछ कुछ ऐसा डाटा होगा जिसका इस्तेमाल ही नहीं होगा और बहुत लोग उसी में कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये किस लिए दिया था, वो आपको कंफ्यूज करने के लिए ही दिया रहता है। एमसीटीसी दे रखा है 150, HF is at 2 metre aft of midship. ये आपका मिडशिप हो गया। मिडशिप कितना पर होगा, 50 मीटर पर। मिडशिप का साइन क्या होता है, एच। सेंटर ऑफ फ्लोटेशन का साइन होता है एफ, और सेंटर ऑफ फ्लोटेशन जो है वो 2 मीटर आफ्ट में है मिडशिप से। आपका यही क्वेश्चन है। और सारा क्वेश्चन में जो भी आपका ट्रिम का क्वेश्चन आएगा आप ऐसे डायग्राम जरूर बना दीजिएगा, इससे आपको तथा सर्वेयर को दोनों को समझने में अच्छा होगा और बार बार क्वेश्चन न पढ़ना पड़ेगा। अब देखिए फॉरवर्ड ड्राफ्ट दे रखा है, फॉरवर्ड ड्राफ्ट कितना है 6.0 मीटर, आफ्ट ड्राफ्ट दे रखा है यह कितना है 7.0 मीटर। तो इनिशियल ट्रिम कितना है आपका, initial trim is equal to 1.0 मीटर बाई स्टर्न। इतना तक तो आप समझते हैं ट्रिम क्या होता है, फॉरवर्ड और आफ्ट ड्राफ्ट का अंतर। और यदि ड्राफ्ट पीछे ज्यादा हो तो ट्रिम बाई स्टर्न, और यदि ड्राफ्ट आगे ज्यादा हो तो ट्रिम बाई हेड। आपको इनिशियल ट्रिम मिल गया। क्वेश्चन ने फाइनल ट्रिम दे रखा है, कह रहा है कि हमको फाइनल ट्रिम 0.5 मीटर बाई स्टर्न चाहिए जब 500 टन कार्गो आप लोड कर दीजिएगा। फाइनल ट्रिम कितना दे रखा है, final trim is equal to 0.5 metre by stern. तो ट्रिम काउज कितना हो जाएगा, trim caused due to 500 ton loading. 500 ton loading के कारण ट्रिम कितना काउज होगा, इनिशियल में 1.0 मीटर बाई स्टर्न था और फाइनल लोडिंग करने के बाद 500 टन जब लोड कर दीजिएगा तब आपका ट्रिम आ रहा है 0.5 मीटर बाई स्टर्न। मतलब इस लोडिंग के कारण आपका ट्रिम काउज होगा 0.5 मीटर बाई हेड। ये आप समझ गए होंगे, और नहीं तो आपको मैं यहां समझा दे रहा हूं। मान लीजिए ये आपका जहाज था और स्टार्टिंग में यह 1 मीटर ट्रिम बाई स्टर्न था। आप यहां पर देख सकते हैं यह ट्रिम बाई स्टर्न है। यह कितना था स्टार्टिंग में, 1 मीटर। अब 500 टन कार्गो लोड कर दिया गया और जब लोड हुआ तब इसका ट्रिम घट गया। कितना हो गया यह ट्रिम, यह घट के आ गया 0.5 मीटर, अर्थात जहाज जो है आगे की ओर दब गया होगा। और यह दबा किसके कारण, यह दबा 500 टन लोडिंग के कारण। अर्थात 500 टन लोडिंग के कारण जो ट्रिम काउज हुआ वह हुआ बाई हेड। इसीलिए मैं यहां लिखा trim caused due to 500 ton loading is equal to 0.5 metre by head. ये दोनों को घटा दिए तो आपका क्वांटिटी मिल गया, और बाई हेड होगा कि बाई स्टर्न किससे मिलेगा, इनिशियल ट्रिम और फाइनल ट्रिम के डायरेक्शन से। इनिशियल ट्रिम था 1 metre by stern, final trim था 0.5 मीटर बाई स्टर्न। मतलब आपका ट्रिम घट रहा है, मतलब जहाज आगे की ओर झुक रहा है, दब रहा है। और आपको यह भी मालूम होगा यदि लोडिंग के कारण ट्रिम बाई हेड होना है तो हमें लोडिंग कहां करना होगा, सेंटर ऑफ फ्लोटेशन से आगे की ओर, अर्थात फॉरवर्ड की ओर। ये पार्ट आपको सॉल्यूशन में नहीं लिखना है, यह मैं समझाने के लिए आपको बताया हूं। यहां पर लिखेंगे let 500 ton cargo should be loaded x metre forward of centre of flotation. इस सेंटर ऑफ फ्लोटेशन से एक्स मीटर आगे जो है हम कार्गो को लोड करेंगे। हम मान लेते हैं एक्स मीटर यहां पर आया। अब इसी एक्स मीटर का वैल्यू निकालना है। एक्स मीटर पर हम 500 टन लोड कर दिए हैं और हम जानते हैं ट्रिमिंग मोमेंट बराबर क्या होता है, W इंटू डी। डब्ल्यू बराबर क्या होता है, वेट, जितना वेट आप लोड किए, डिस्चार्ज किए या शिफ्ट किए, और डी बराबर डिस्टेंस। ये डिस्टेंस कहां से होना चाहिए, सेंटर ऑफ फ्लोटेशन से, इन केस ऑफ लोडिंग या डिस्चार्जिंग। यहां पर क्या हो रहा है, लोडिंग, तो सेंटर ऑफ फ्लोटेशन से कितना डिस्टेंस पर लोड हो रहा है, एक्स मीटर। तो ट्रिमिंग मोमेंट कितना हो जाएगा, डब्ल्यू 500 इंटू एक्स, तो ये आपका आ जाएगा 500 एक्स टन मीटर। आपको ये ट्रिमिंग मोमेंट मिल गया।
और हम जानते हैं ट्रिम काउच बराबर trimming moment divided by MCTC. यहां पर हमें ट्रिम काउच मिला हुआ है। ट्रिम काउच कितना है? 0.5 मीटर बाई हेड, अर्थात 50 centimetre equal to trimming moment भी हमको मालूम है कितना है, 500 एक्स डिवाइडेड बाय एमसीटीसी। क्वेश्चन में दे रखा है एमसीटीसी कितना है, 150। आपको यहां से x का वैल्यू मिल जाएगा, x बराबर आपको आ जाएगा 50 इंटू 150 डिवाइडेड बाय 500। इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो ये हो जाएगा आपको 10, अब 10 से ऊपर जाएगा 10, ये आपका आ जाएगा x बराबर 15 मीटर, अर्थात 500 टन को सेंटर ऑफ फ्लोटेशन से 15 मीटर फॉरवर्ड में लोड करेंगे तब हमारा फाइनल जो ट्रिम है वह 0.5 मीटर बाई स्टर्न होगा। तो आप यहां पर बॉक्स बना के लिख दीजिएगा quantity to load is equal to 500 ton and location of the cargo to be loaded 15 metre forward of centre of flotation. और यदि यही क्वेश्चन का पूछ दे location with respect to midship, तो हमको मालूम है सेंटर ऑफ फ्लोटेशन 2 मीटर पीछे है मिडशिप से, तो मिडशिप से यह कितना दूरी होगा, ये हमारा आ गया 15 एक्स है, तो मिडशिप से कितना होगा 15 माइनस 2 बराबर 13, तो आप उसको लिख दीजिएगा। और क्वेश्चन में यहां पर यह भी पूछ सकता था and also tell final draft forward and aft, final forward and aft draft भी आपसे पूछ सकता था, तो मैं यह भी बता दे रहा हूं। यदि क्वेश्चन पूछ देता also tell me final draft forward and final draft aft, तो आप इसका सॉल्यूशन इस प्रकार बनाते हैं। यहां से आपको ट्रिम काउज मिल गया था, कितना था, trim cowled is equal to 0.5 metre by head, अर्थात 50 सेंटीमीटर बाई हेड। आपको ट्रिम काउज का आफ्ट एंड फॉरवर्ड कंपोनेंट निकालने आता है और इसका फॉर्मूला भी लगभग सबको मालूम होगा। यह क्या होता है, T A, T A equal to trim cowled divided by LBP into AF या एलसीएफ, कुछ भी कहिए दोनों चीज एक ही है। हिंडशिप में एलसीएफ यूज करेगा और सुब्रमण्यम के बुक में एएफ करेगा। ये दोनों का सिर्फ यही कहना है, आफ्ट परपेंडिकुलर से सेंटर ऑफ फ्लोटेशन के बीच का दूरी कितना है। तो यहां पर आप वैल्यू रख दीजिए, ट्रिम काउज आपको मिला हुआ है कितना है 50 सेंटीमीटर, एलबीपी मालूम है, लेंथ बिटवीन परपेंडिकुलर दिया हुआ था, जहाज का लंबाई 100 मीटर है, इनटू एएफ, ए भी आपको मालूम है, मैं यहां पर बता दिया। सेंटर ऑफ फ्लोटेशन मिडशिप से 2 मीटर पीछे है, अर्थात एएफ के बीच की दूरी कितना होगा 48 मीटर, क्योंकि 100 मीटर का जहाज है, मिडशिप हो गया 50 मीटर और सेंटर ऑफ फ्लोटेशन मिडशिप से 2 मीटर पीछे है, अर्थात एएफ जो है 48 मीटर है। यहां पर रख दीजिए 48, ये आपका आ जाएगा 24 सेंटीमीटर। आपको टीए मालूम चल गया तो टीएफ भी मालूम चल जाएगा। टीए बराबर क्या होता है, trim cowled minus TA, ये आपका आ जाएगा 50 माइनस 24 इक्वल 26 सेंटीमीटर। अब टीए मालूम चल गया, टीएफ मालूम चल गया, अब आपको निकालना होगा मीन सिंकेज। मीन सिंकेज बराबर क्या होता है, वेट लोडेड। वेट लोडेड कितना है 500 ton divided by TPC, TPC दे रखा है कितना है 25, ये आपका आ जाएगा 20 सेंटीमीटर, अर्थात 500 टन कार्गो लोड करने के कारण जहाज बोडली मतलब चारों तरफ 20 सेंटीमीटर डूबेगा। अब आपको final draft forward and aft कैसे निकलेगा, अब देखिए draft forward, draft aft, initial में कितना था? इनिशियल में फॉरवर्ड ड्राफ्ट 6 मीटर है, आफ्ट ड्राफ्ट 7.0 मीटर है। यहां पर लिख रखे हैं हम। मीन सिंकेज चूंकि लोडिंग हुआ है कितना है 0.2, 20 सेंटीमीटर मतलब 0.2 मीटर प्लस 0.2। अब आइए टीए और टीएफ। टीए जो है आफ्ट में जाएगा और टीएफ जो है फॉरवर्ड में जाएगा। टीए कितना आया है 24 सेंटीमीटर मतलब 0.24 मीटर, और ये आया है 26 मतलब 0.26 मीटर। अब देखिए प्लस होगा या माइनस, ट्रीम का जो है बाई हेड है, मतलब जहाज आगे की ओर झुका है, मतलब फॉरवर्ड ड्राफ्ट बढ़ेगा, इसलिए टीएफ जो है प्लस होगा और आप ड्राफ्ट घटेगा, मतलब टीए जो है वह माइनस होगा। अब इसको फाइनल ऐड सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, ये आपका आ जाएगा 6.96 और ये आपका आ जाएगा 6.46, अर्थात फाइनल जो है ड्राफ्ट फॉरवर्ड जो होगा वह होगा 6.46 मीटर और ड्राफ्ट आप जो है 6.96 मीटर। और क्वेश्चन ने भी कह रखा था फाइनल ट्रिम जो है वह 0.5 मीटर बाई स्टर्न होना चाहिए। आप यहां से 6.96 में से 6.46 को सब्ट्रैक्ट कीजिए, यह आएगा 0.5 मीटर बाई स्टर्न, क्योंकि ड्राफ्ट आप जो है ज्यादा है। अच्छा देखिए जो मैं सोल्यूशन निकाला ये भी सही था, या क्वेश्चन से पूरी तरह मैच कर गया है, तो आप जो है आंसर को भी इस प्रकार मैच कर सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं यह क्वेश्चन आप लोग अच्छा से समझ गए होंगे, और जिन्हें भी यह क्वेश्चन exam हॉल में करेक्ट करके या अमेंडमेंट करके मिला हो, यदि वो पूरा सॉल्यूशन चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके दे दीजिएगा, मैं उसका सॉल्यूशन फिर से करके बना दूंगा। क्योंकि ये मैं जो अमेंडमेंट किया हूं अपने मन से मैं ऐड कर दिया हूं, यहाँ पर कुछ भी ऐड कर सकता था, जैसे यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया, फिर यहाँ पर मैंने ये क्वेश्चन ऐड कर दिया, तो क्वेश्चन नॉर्मली इसी प्रकार होगा, प्रिंटिंग के समय कुछ मिस्टेक हो गया होगा। और अभी जो exam हुआ है उसमें जो भी क्वेश्चन है, यदि आप चाहते हैं कि एक्सप्लेन कर दें तो वो क्वेश्चन आप हमें भेज दीजिएगा, मैं आपको जरूर एक्सप्लेन कर दूंगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक डाला हुआ है, आप टेलीग्राम पर क्वेश्चन भेज सकते हैं। धन्यवाद। यदि मेरा वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, SUBSCRIBE कीजिए और दूसरे मित्रों को शेयर कीजिए।
Thanks for watching the lecture. यदि मेरा काम पसंद आ रहा है तो चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें और दूसरे मित्रों को शेयर करें।